रोती हुई जो महिला आपको दिखाई दे रही है, हो सकता है इसके रोने की भाषा आपको समझ में ना आए, क्योंकि यह आदिवासी महिला है। इसकी 12 वर्षीय बच्ची जमलो मड़कामी की मौत हो चुकी है। बीजापुर के आदेड गांव का मामला है। हुआ ये कि कोरोना के चलते देश भर में लॉकडाउन है। लॉकडाउन के कारण 12 वर्षीय इस बच्ची को, जिसका नाम जमलो मड़कामी है, वह 114 किलोमीटर पैदल चलकर आई। कुछ महीने पहले तेलंगाना बॉर्डर पर बसे बीजापुर जिले के हजारों लोग मिर्ची तोड़ने हर साल तेलंगाना की ओर जाते हैं। इसी तरह से इस साल भी ये लोग गए, साथ में ये बच्ची भी गई। लेकिन लॉकडाउन के कारण रोजगार खत्म हो गया और दूसरे लॉकडाउन के बाद तो बिल्कुल ऐसी स्थिति हुई कि वहाँ रहना संभव नहीं था। ऐसे में उसके बाकी गांव के लोग जब 15 अप्रैल को पैदल तेलंगाना से छत्तीसगढ़, यानी तेलंगाना से छत्तीसगढ़ के लिए पैदल चले, तो वह बच्ची भी चली और 3 दिन तक जंगलों के रास्ते 114 किलोमीटर, जिसमें कि पहाड़ होते हैं, खाई होती है, नदियां आती हैं, यह पूरा एक बिहड़ होता है, उसमें वह पैदल चल के आई। और पैदल चलने में जो तेज़ धूप थी, भूख थी, पानी की कमी थी बॉडी में, डिहाइड्रेशन हुआ और 18 अप्रैल को इस बच्ची ने दम तोड़ दिया। सुनिए पूरा मामला क्या है।
हाँ, ये तोयनार थाना अंतर्गत आदेड ग्राम के 11 लोग लोग लोगों में से जो कि तेलंगाना मिर्ची तोड़ने गए थे, उनमें से एक बच्ची थी जिसकी उम्र लगभग 12 साल थी। ये 15 तारीख से ये पेरूर के आसपास जो कि अपने तारलगुड़ा बॉर्डर से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पे है, तो वहाँ से निकले थे और 19 तारीख को, नहीं 18 तारीख को सुबह लगभग ये हम लोग के बॉर्डर जो एरिया है वो इंटर करने के बाद में 8-9 बजे इसकी डेथ हो गई।
आपने देखा कि कैसे एक आदिवासी बच्ची जिसकी उम्र सिर्फ 12 साल है, 12 साल की एक बच्ची रोजगार पर जाती है, जबकि हमारा भारतीय कानून ये कहता है कि 14 साल से पहले काम करने वाले लोग बाल मजदूर हैं। शायद आदिवासियों के यहाँ, गरीबों के यहाँ, मजलूमों के यहाँ, कमजोरों के यहाँ सरकार के ये कानून लागू नहीं होते। उनके यहाँ संभवतः वही कानून लागू होता है कि अगर तुम गरीब के यहाँ पैदा हुए हो और जिस दिन हाथ पांव चलाने लायक तुम हो गए, उस दिन से तुम एक हाथ हो गए, एक काम के आदमी हो गए, पढ़ाई लिखाई तुम्हारी गई भाड़ में। और उसी का ये नतीजा है कि एक गरीब आदमी की बच्ची अपने परिवार का पाल, पेट पालने के लिए, अपना पेट पालने के लिए घर से 114 किलोमीटर दूर तेलंगाना में काम करती है। काम जब खत्म हो जाता है तो वहाँ से पैदल लौटती है, क्योंकि आने जाने का कोई रास्ता नहीं है, और फिर आते हुए रास्ते में उसकी मौत हो जाती है। ज़रा कल्पना करिए कि इस तरह की स्थितियाँ हमारे देश में कब तक बनी रहेंगी।